चलिए अब तीसरी अभिक्रिया के बारे में पढ़ते हैं, जिसका नाम है संकलन अभिक्रिया, जिसे इंग्लिश में एडिशन रियाक्षिन कहते हैं पहले इसका अर्थ समझते हैं एक ऐसी अभिक्रिया जिसमें असंत्रिप्थ हाइड्रोकाबन किसी दूसरे तत्वस के साथ जुड़कर सिर्फ एक उत्पात प्रदान करे वह संकलन अभिक्रिया कहलाती है पर यहां कौन-कौन से तत्वस जुड़ सकते हैं तत्वस जैसे की हाइड्रोजन, कलोरीन और ब्रोमीन, ध्यान दे संकलन अभिक्रिया में हम सिर्फ असंत्रिप्थ हाइड्रोकाबन ही लेंगे संत्रिप्थ हाइड्रोकार्बन नहीं ऐसा क्यूं? चलिए देखते हैं एक संत्रिप्थ हाइड्रोकार्बन का उधारन लेकर इसे समझते हैं इस हाइड्रोकार्बन के सारे कार्बन आबंध पूरे हैं तो संत्रिप्थ हाइड्रोकार्बन में कहीं भी और किसी भी तत्व को नहीं जोड़ा जा सकता है पर यदि हाइड्रोकार्बन असंत्रिप्थ हो तो कार्बन-कार्बन के बीच के आबंत को तोड़ कर तत्व को जोड़ा जा सकता है इस अधार पर संकलन अभिक्रिया में हम असंत्रिप्थ हाइड्रोकार्बन ही लेंगे चलिए अब एक असंत्रिप्थ हाइड्रोकार्बन का उधारन लेकर इसे समझते हैं जिसमें कार्बन कार्बन के बीच द्वी आबंद उपस्तित है और हाइडरुजन तत्व इसमें जुड़ रहा हो? क्या आप याद करके बता सकते हैं कि द्वी आबंद वाले हाइडरो कार्बन को क्या कहते हैं? अलकेन, अलकीन या अलकाइन? उत्तर है अलकीन चलिए सबसे पहले अलकीन यानि कि इथीन को लेते हैं हाइडरुजन तत्व के जुणने पर अभिक्रिया कुछ इस प्रकार होगी त्यान दें यहां क्या होगा सबसे पहले कार्बन कार्बन के बीच का आबंथ तूटेगा और संयोजक्ता को पूरा करने के लिए उनकी जगा हाइडरुजन आकर जुड़ जाएगा और अभिक्रिया कुछ इस प्रकार होगी तो एक असंत्रिप्थ हाइडरोकार्बन में हाइडरुजन के जुड़ने से संतिर्प्थ हाइड्रोकार्बन बनने की अभिक्रिया को हाइड्रोजिनी करन कहते हैं जिसे इंग्लिश में हाइड्रोजिनेशन कहते हैं और आमतोर पर यह अभिक्रिया उत्प्रेरक की उपस्तिती में होती है जिने इंग्लिश में कैटलिस्ट कहते हैं उत्प्रेरक जैसे की निकल और पेलेडियम क्या कोई बता सकता है अभिक्रिया में उत्प्रेरक का क्या काम होता है उत्प्रेरक ऐसे प्रदार्थ होते हैं जिनके कारण अभिक्रिया भिन दर्थ से आगे बढ़ती है अभिक्रिया को प्रबावित करे बिना इस अभिक्रिया में हमने निकल उत्प्रेरक का उप्योग किया है क्या आप जानते हैं इस अभिक्रिया का एक महत्वपून व्यवसाइक अनुप्रेयोग क्या है? इस अभिक्रिया का उप्योग वनस्पती तेल से वनस्पती घी को बनाने के काम में लाया जाता है वनस्पती तेल में लंबी असंत्रिप्त कार्बन श्रिंखलाएं होती है और वनस्पती घी में संत्रिप्त कार्बन श्रिंखला होती है तो कुछ इस प्रकार हाइडरोजनी करन की मदद से असंत्रिप्त हाइडरोकार्बन को संत्रिप्त हाइडरोकार्बन में परिवर्तित कि ध्यान दे यहां आर, हाइड्रोजन भी हो सकता है और कार्बन की अलगलग संख्या के योगनिक भी हो सकते हैं। इसलिए आपको सला दी जाती है कि भोजन पकाने में वनस्पती तेल का ही उप्योग करें। हमने पढ़ा कि संकलन अभी क्रिया में असंत्रिप्थ हाइड्रोकाबन ही भाग लेते हैं, यानि कि अलकीन और अलकाइन। इस अधार पर यह धोनों उत्तर हुए, वीडियो को रोकें और इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें।